कि फीलिंग फराउंड इंडियन आर्मी ही चंग के मैं दान में कदे ना हारते हूँ विल्कम फ्रेंट्स आज के वीडिये में आप सबको बताऊंगा मैं पक्जी मोबाइल एंड पक्जी मोबाइल लाइट के बीच काफी कुछ डिफरेंस जिसको जानकर आप हेरान हो जाओगे यहाँ पर आप मुझे जरूर बताना कि आपको कौन सा गेम बेस्ट लगता है यह जानने के बाद बिकोस यहाँ पर मैं आपको काफी कुछ इंपोर्टेंट चीजे बताऊंगा पक्जी मोबाइल एंड पक्जी मोबाइल लाइट के बारे में जिसको जानने के बाद 2GB, 4GB, 6GB RAM वाले, 8GB RAM वाले, अलग-अलग प्रकार के लोग मुझे कमेंट करके बताना है आपके डिवाइस में आपके लिए कौन सा गेम बेस्ट है, पक्जी मोबाइल या पक्जी मोबाइल लाइट, जरूर से यहाँ कमेंट कर देना, उसके बाद यह पूरा वीडियो बिना इसकिप के देखने के बात करना, विकोस आप लोगों को पूरा पता चलना चाहिए, यह लाइगन को आल पे कर लेना, एंड वीडियो पर लाइक नहीं के तो लाइक कर देना, एंड गैस हमाई चेरिम पर चल रहा है, टू विनर पास का गीववे, तो पाटिसिपेट करने के लिए आप यह वाला मेरा कल का वीडियो देख लेना, जहाँ पर मैंने आपको स्टा स्टार्ट करते हैं, बिना कोई टाय विष्ट के, तो फ्रेंट सबसे पहले हमारी पकजी मोबाइल के आप यह लोबी देख सकते हो, यह 0.70.0 अपडेट की है, एंड गैस यहाँ पर अभी 2nd एनिवर्सरी चल रही है पकजी मोबाइल की, तो गैस लोबी का थीम काफी अच् सकते हो, यह 0.70.0 अपडेट की लोबी है, साथ ही साथ यहाँ पर आपको Spring Event देखने मिलता है, यह Spring Update की लोबी है, साथ ही साथ यहाँ पर आप इमोट अपने इंवेंटर में जाके करना पड़ता है, आपको अंदर थोड़ा जाना पड़ता है, बट आप यहाँ पर इंवें में कौन-कौन से मेपे तो काईस, यहाँ पर आपको Classic मेप में यहाँ एरेंगल, मिरामार, विकेंडी, एंड सेनोग मेप चार मेप देखने मिल जाते हैं, हमें पकजी Mobile में Classic में, जो कि हम TPP and FPP में खेल सकते हैं, सेकेंड हमें Arcade में Hardcore, Quick Scope, Sniper Training देखने मिलता है, सो काईस, फाइनल यहाँ पर हमें काफी सारे मेचेस देखने मिलते हैं, पकजी Mobile में, टोटल इसकी गिंती करें तो 4, 3, 3, 6, 2, यानि आप टोटल करी सकते हो, कितने होते हैं, अफ़ फ्रेंट से हमारे पकजी Mobile, लाइट की लोबी में चलते हैं, वहाँ पर हमें 2 मेप दिख दिखने मिलता है, अब में आभी लोग कें, जो कि काफी टाइम हो चुका है अभी लोग को तो क्याइस, सभी हमें TDMI देखने मिलता है, lotta and cash tunnel, और क्लासिक में विरेंगा और गोल्डन वूड्स देखने मिलता है, आरकेड में वार एंट य ze g1 Dr. legs, आप ओगक तो कुछ एसे हम 5 में फियानी खेलेगेज़ पाते हैं पग्जी मॉबाल लाइट में अब आम्याल फ्रंट्स अब अमरे पग्जी मॉबायल के रोयल पासपड में यहां पर आपको gun skin यानि bicycle के skin एंड बहुत सारे emote देखने मिलते हैं दो emote देखने मिल जाते हैं दो या तीन outfit आपको देखने मिल जाते हैं फ्री में भी आपको काफी सारी यानि बीना royal pass purchase किये भी हमें site rank तक मिल जाते हैं फ्री में outfit वगिरा एंड यहां पर हमें 100 rp में काफी अच्छे suit एंड देखने मिलते हैं जो कि आप screen पर देख सकते हो backpack के skin एंड यहां पर हमें landing के लिए कुछ अलग सी चीज देखने मिलती है जो कि smoke track होती है तो यहां पर हमें winner pass तो काफी बड़ा एंड काफी ओपी देखने मिलता है पक जी mobile में एंड देखी सकते हो और कितने बड़े बड़े outfit यहां पर हमें last जब 100 rp होता है तो दो में से एक लेना पड़ता है यानि हमें girls चाहिए या boys वाला यानि कोई साभी outfit आपकी पसंद का आप ले सकते हो दो में से एक तुकाइस यहां पर हमें 100 rp में भी काफी अच्छे outfit देखने मिलते हैं यहां पर काफी है यानि एकदम emote देखी सकते हो और क्या sweet sweet emote है तो काफी अच्छे emote के साथ सतमे यह winner pass देखने मिलता है पकजी mobile में तो guys अब पकजी mobile light का winner pass यानि हमारा royal pass देख लेते हैं तो guys यहां पर आपको 1 rp से लेके 10 rp तक देखने मिल जाते हैं हर चीजे आप यहां पर 1 rp and 10 rp में आपको 2 outfit देखने मिल जाते हैं एक pain का skin हमेशा देखने मिल जाता है winner pass में यहां पर आपको free वाले के लिए भी 15-20 rp तक यानि free चीजे मिल जाती है साथी साथ यहां पर कुछ create भी मिल जाते हैं हमें redeem में जो के rp करने पर हो जाती है 30 rp पर हमें यहां गन की skin देखने मिल जाता है खास बात यह है कि pakजी mobile light में पर मन्त है नहीं हर मन्त आपको new winner pass देखने मिलता है जो कि pakजी mobile में 3 मन्त में winner pass चेंज होता है बस यहां पर pakजी mobile light में आपको बहुत जल्दी देखने मिल जाता है एक मन्त के अंदर अंदर हमारा winner pass चेंज तो अब हमारी pakजी mobile की waiting area लोगी देख सकते हो जो की classic match इरेंगल की है यहां पर आप देख सकते हो कितनी बड़या लोबी देखने मिलती है इसका look काफी बेतर है एंड गाइस सभी second anniversary की theme पे है लोबी design है यहां पर देख सिखते हो corona से पेचने के लिए लोगों ने यहां पर mask भी पेने है तो काफी अच्छी social lobby है यहां पर देख सकते हो आर्केड करके यहां पर आप गेम भी खेल सकते हो लोबी के अंदर जित्ती देर आप जल्दी आ जाओ तो यहां पर हम कोई game play करते हैं तो यहां पर में एक और चीज आ चुका है यहां पर कोई कोई वगेरा token से हम game भी खेल पाते हैं लोबी के अंदर ही सो गाइस काफी टाइम हो चुका तो तो मुझे game खेलने ज्यादा नहीं मिलेगा आप अब देख सकते हैं पर हम लोबी के अंदर पकजी मॉइल में game भी खेल सकते हैं तो यहां लोबी की बात करें तो काफी यहां पर आपको यह नहीं जो बोल होती है यहां पर रंग भी रंगी बोल देखने मिलती है जो की पुरा कलर कर देती है एनिम इस पर यहां पर सब्सक्राइब कर सकते हमारे नेश्ट फेक्ट की और यहां पर हम आपको एक वार का गेमप्ले बताऊंगा दोनों पक्जी मोगा लाइट एंड पक्जी मोगाइल का उसी के बाद हम डिसीजन कर लेंगे कि कौन सा गेम बेस्ट था इतने सारे यानि हमने आपको फेक्ट बता आप यहां पर लाइस्ट देख सकते हैं तो यहां पर आपको का आइसलेल इलेंड तो यहांपर आप देख सकते हमें रिंज में हमें आवार का जो आ जो में जहाते हैं वह मिला है जो की काफी ओपन में एक ही घर पे है साथ ही साथ में जब लेंडिंग करूंगा तो मुझे यहां पर इस्मोक टाइप कुछ मिल रहा है तो यहां पर देख सकते हो मेरा सीजन एस का पेरा सूट जो की मैंने सीजन से वन कॉंग्र भी करा है पक्जी मोवाइल में पर आपको लोड इमेज देखने नहीं मिलेगा यहां पर आपको काफी यह नहीं दो से तीन गोली में आप खतम हो जाओगे इतना खतरनाक डेमेज है बट गाइस पक्जी मोवाइल लाइट आपको 2GB एंड 2GB रेम के लिए बना है 2GB 4GB रेम के लिए तो गाइस वहाँ पर आपको इसपेसली लोड इमेज दिखेगा जिसे कि आप यह नहीं लोड इमेज वाले जो 2GB एंड 4GB के फोन होते हैं वहाँ पर आपको ज्यादा हीट देखने ना मिले इसलिए काफी कुछ ची स्टोरेज 3GB के समतिंग हो चुका है एंड पक्जी मोबायल लाइट के साथ 1GB के करीब है यह हमारा इस्टोरेज का एंड चलो अब पक्जी मोबायल लाइट के वार में चलते हैं वहाँ पर अब मैं कुछ आपको फेक्ट बता देता हूँ तो गाइस अब यहाँ पर आपको मैं सारे डाउट एकदम क्लियर कर दूँगा कि यार कौन सा गेम बेस्ट है आपके डिवाइस के लिए बिकोस गाइस मैंने पुरा एक्सपिरेंस कर लिया है पक्जी मोबायल लाइट को आपको यहाँ पर पक्जी मोबायल लाइट का यह जो वार मोड आप देख सकते हो तो गाइस यहाँ पर ग्राफिक्स के मामले में भी पक्जी मोबायल लाइट ने भी काफी अच्छा इंक्रीस कर लिया है अब बात करें 2GB एंड 4GB रेम के डिवाइस की मामले में तो गाइस उन लोगों के लिए पक्जी मोबायल लाइट बे गेंड गाइस यह काफी अच्छा है फिफ फ्री फायर जो गेम होता है उससे तो काफी बेटर है पक्जी मोबायल लाइट आपको एक बेटल रोयल गेम में अब पक्जी मोबायल की बात करें तो उसकी क्या खासी आते तो गाइस वह बड़े मोबायल के लिए यानि वह कंप प्रोशेशर, मीडियाटेक तो गाइस उनका जो लो प्रोसेसर होता है उनकी वज़े से भी यानि आप वो लेक का सामना करते हैं एंड काफी कुछ लोग जो 6GB एंड 8GB RAM में खिलते गाइस वह भी पक्जी मोबायल लाइट की और सीफ्ट हो रहें तो गाइस यहाँ पर आप पर आपको लेक प्रोब्लम नहीं देखने मिलेगा आपने देखा होगा जब मैं वार किल रहाता तो वहाँ पर मेप भी आपको क्लियर्टी नहीं दीख रहा है बट गाइस मेरा मोबायल 8GB RAM का एंड अभी अभी लिया है उसके बाद भी इतना है नहीं वहाँ पर मुझे लाइट को बेश्ट मानता हूं अपनी ओर से आप भी अपना कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपको कौन सी चीज अच्छी लगी पकजी मोबाल लाइट या पकजी मोबाल सोरी हां तो ये दो में से आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट पर जरूर बताना आज का वीडि झाल झाल